नमस्कार, मेरा नाम है प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के शो डेली राउंडअप में। जैसे ही किसानों ने ऐलान किया कि वे 7 सितंबर को करनाल में महापंचायत करेंगे, इससे एक दिन पहले ही हरियाणा सरकार ने करनाल और उसके आसपास के जिलों का इंटरनेट बंद कर दिया और धारा 144 भी लगा दी। आसपास के जिलों में अतिरिक्त पुलिस फोर्स भी बुला ली और अंत में बूढ़े बूढ़े किसानों पर वाटर कैनन भी चलवा दी। लेकिन किसान भी कहां झुकने या हटने वाले हैं। उन्होंने छाती पर पड़ती वाटर कैनन की बौछारों के बीच मिनी सचिवालय पर किसान यूनियन का झंडा गाड़ दिया। किसान नेताओं ने ऐलान कर दिया कि जब तक न्याय नहीं मिल जाता तब तक हम वापस नहीं जाने वाले। करनाल महापंचायत में कल से लेकर अब तक क्या हुआ, किसानों और सरकार के बीच क्या बातचीत हुई, इन सब पर डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले जानते हैं आज की हेडलाइन। किसानों का करनाल में लघु सचिवालय का घेराव दूसरे दिन भी जारी। निजीकरण के विरोध में रेलवे कर्मियों का देशव्यापी प्रतिरोध, सरकार को दी चेतावनी। तालिबान ने जारी किया घोषणा पत्र, शरीयत और इस्लामिक नियमों के हिसाब से सबको मिलेगा बराबरी का दर्जा। एक बार फिर बढ़े कोरोना मामले, मौत के आंकड़ों में बढ़ोतरी। करनाल में सड़कों पर उतरे किसानों की मांग सिर्फ इतनी सी है कि न्याय हो, न्याय लाठीचार्ज का, न्याय किसानों के सर फोड़ने के आदेश देने वाले एसडीएम का, न्याय उस लाठीचार्ज में हुई एक किसान की मौत का। सरकार से बातचीत करने गए दल के सदस्यों ने बताया कि ज्यादा कुछ नहीं मांगा, सिर्फ एसडीएम पर एक्शन की मांग की, लेकिन सरकार ने इतनी सी भी बात नहीं मानी। इसके बाद किसानों ने कहा ज्यादा नहीं तो सिर्फ इस मामले में जांच बैठा दी जाए और जैसा कि एक प्रक्रिया है कि इस जांच के दौरान एसडीएम को सस्पेंड रखा जाए, लेकिन सरकार ने किसानों की ये न्यूनतम मांग भी मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद किसानों ने वही धरना देने का निर्णय लिया। किसान करनाल में स्थित मिनी सचिवालय की तरफ कूच कर गए। एक बार ये लगा कि 28 अगस्त की तरह ही इस बार भी किसानों को पुलिस की लाठियों से दो चार होना पड़ेगा। इस दौरान कई बड़े किसान नेताओं को डिटेन कर लिया गया, लेकिन किसानों की ताकत को समझने में सरकार को देर नहीं लगी और जल्द ही किसान नेताओं को रिहा भी कर दिया। इसके बाद किसान नेताओं ने मिनी सचिवालय को घेर लिया और उसके चारों ओर बैठ गए और तब से लेकर अब तक किसान उस जगह से हिलने का नाम नहीं ले रहे। करनाल के आसपास के जिलों में किसानों के जत्थे और अब करनाल पहुंचने लगे। किसानों की ओर से पूरा आंदोलन शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा है। हालांकि सरकार किसानों को बार-बार बातचीत के लिए बुला रही है, लेकिन कोई हल नहीं निकल रहा। आगे क्या होना है इसकी खबर मिलना बाकी है, लेकिन किसानों ने साफ कह दिया है कि वे बिना न्याय के वापस नहीं जाने वाले।
हमारी दूसरी खबर रेलवे से जुड़ी हुई है। आज रेलवे के निजीकरण के विरोध में रेलवे कर्मचारियों द्वारा देशव्यापी प्रदर्शन आयोजित किया जा रहा है। इस दौरान रेलवे यूनियनों ने 8 सितंबर को प्रचंड चेतावनी दिवस के रूप में मनाने का ऐलान किया है। कर्मचारी संगठनों ने केंद्र सरकार को चेतावनी दी है कि मोनेटाइजेशन के नाम पर जो रेलवे के निजीकरण का काम किया जा रहा है, रेलवे के कर्मचारी उसे नहीं होने देंगे। सरकार रेलवे के मुद्रीकरण के अपने फैसले को वापस ले। रेलवे यूनियनों ने चेतावनी दी है कि अगर सरकार निजीकरण करने के अपने फैसले को वापस नहीं लेती है तो रेलवे के कर्मचारी बड़े स्तर पर धरना प्रदर्शन करेंगे। ये protest all India railway men's federation की तरफ से आयोजित की गई। हमारी अगली बड़ी खबर afghanistan से है, जिस afghanistan पर तालिबान का कब्जा है। तालिबान कैसे राज करेगा, किन नियमों का पालन करेगा, इस पर पूरी दुनिया की नजर है। तालिबान ने अपनी कार्यकारी सरकार के गठन के ऐलान के साथ ही अपना एक घोषणा पत्र जारी कर दिया है, जिसे तालिबान मैनिफेस्टो कहा जा सकता है, जिसके आधार पर तय होगा कि afghanistan का भविष्य कैसा होगा। इस घोषणा पत्र में कहा गया है कि तालिबान सरकार और उसमें शामिल सभी लोग इस्लामिक नियम और शरिया कानून के हिसाब से काम करेंगे। सरकार के सभी काम शरिया के हिसाब से चलेंगे। एक रिपोर्ट के अनुसार तालिबान ने कहा है कि हम एक आत्मनिर्भर afghanistan बनाना चाहते हैं, पड़ोसी और बाकी सभी देशों के साथ सम्मानजनक संबंध चाहते हैं। तालिबान ने कहा कि वे सभी अंतर्राष्ट्रीय नियमों और कानूनों को मानेंगे जो इस्लामिक नियमों और देश के मूल्यों के खिलाफ न हो। इस्लामिक नियमों के मुताबिक ही अल्पसंख्यकों और कमजोरों के हकों की रक्षा करेंगे। शरिया ढांचे के तहत ही धार्मिक और आधुनिक विज्ञान की शिक्षा मुहैया कराई जाएगी। अब ये तो भविष्य के गर्भ में ही है कि तालिबान अपने वायदों पर कितना टिकता है और अफगान को किस दिशा में लेकर जाता है। अब बात करेंगे कोरोना महामारी की। भले ही सरकारों और नागरिकों ने दोनों ने ही कोरोना को गंभीर लेना छोड़ दिया हो, लेकिन देश में कोरोना महामारी का कहर थम नहीं रहा। थमने की बात तो दूर, अब कोरोना मामलों और उसमें होने वाली मौतों के आंकड़ों में एक धीमी वृद्धि देखने को मिल रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटों में कोरोना के सैंतीस हजार आठ सौ पचहत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से फिर 300 से ज्यादा यानी तीन सौ उनहत्तर मरीजों की मौत हुई है। अभी एक दिन पहले ही 300 से कम मौत हुई थी, जिससे लग रहा था कि देर सबेर कोरोना कुछ काबू में आएगा, लेकिन एक बार फिर से मौत का आंकड़ा 300 पार कर चुका है। नए आंकड़ों के बाद देश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तीस लाख छियानवे हजार सात सौ अट्ठारह हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख इकतालीस हजार चार सौ ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है। मौत के ये आंकड़े चिंताजनक हैं। कोरोना की दूसरी लहर से भी पहले इसी तरह कोरोना मामलों में धीमी धीमी वृद्धि हुई, उसके बाद मचा हाहाकार सबने देखा। जरूरत है कि सरकार और इस देश के नागरिक कोरोना को गंभीरता से ले और बचाव के उपाय करें।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट NewsClick dot in पर जाएं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।